हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दिन है आज बुधवार और शाम का टाइम है, शाम के करीब साढ़े चार हो रहे हैं। तो अभी मैं यहाँ पे जो है ब्रेड सेक रही हूँ। तो तन्मय को लग जाती है इस टाइम पे भूख, डेली का ही है उसका साढ़े चार पाँच बजे मतलब उसको कुछ खाने को चाहिए। अभी जब से स्कूल बंद रह है तब से, मतलब स्कूल खुला रहता है तब नहीं ये टाइम टेबल रहता है, लेकिन स्कूल बंद रहता है तब उसे इस टाइम पे कुछ ना कुछ खाने को चाहिए। तो किसी दिन जैसे ब्रेड हो गया, किसी दिन ये चना भिगा के मैं रखती हूँ वो भी खा लेता है, कभी मुरमुरे खा लेता है, कभी मैंगो शेक वो अपने से खुद से बना लेता है, और कभी जैसे आम रोटी भी उसको अच्छा लगता है तो वो भी मन से खा लेता है। ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब एक ही चीज़ दिया जाए या यही चीज़ वो खाएगा, जो उसे मिल जाता है मतलब टाइम पे जो रहता है वो खा लेता है। तो बीच बीच में मैं इस तरह से ब्रेड मंगा देती हूँ। ब्रेड भी ना डेली हम बच्चों को नहीं दे सकते हैं, तो डेली डेली ये नुकसान फिर करने लगता है। तो टेस्ट बदलने के लिए बीच बीच में मैं मंगा देती हूँ। तो यहाँ पे ब्रेड को मैंने बटर में सेक दिया है अच्छे से, और यहाँ पे फिर दोबारा से दो और सेक लूँगी। तो इसमें ना सेक के बस मेयोनीज लगा दूँगी, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करती हूँ ऐसे, सिर्फ मेयोनीज देखिए इस तरह से लगा के स्प्रेड पूरे ब्रेड पे कर दूँगी और ऊपर से नमक काली मिर्च का पाउडर छिड़क दूँगी बस। तो बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है और टेस्टी भी लगता है इस तरह से भी। मतलब सैंडविच वगैरह हम खाते हैं ना तो मन उससे बहुत जल्दी भर जाता है, लेकिन ये है ना थोड़ा सा हल्का भी रहता है, अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। तो बस इस तरह से लगा के मैं उसको दे दूँगी। और ना ये डेली का नहीं है कि मैं ही करती हूँ, वो भी अपने से खुद से सेक के ले लेता है। ऐसा नहीं है कि मैं ही शाम को उसको दूँ सेक के, तो बस सेकना ही रहता है तो वो खुद से कर लेता है। जब सैंडविच वगैरह बनाने होते हैं तब मैं बनाती हूँ, वरना ये सब अपने से वो ले लेता है दोपहर के टाइम या शाम के टाइम उसको जिस चीज़ की ज़रूरत होती है तो वो अपने से आके किचन में ले लेता है। तो यहाँ पे मैंने कट कर दिया है और उसको दे दूँगी और फिर अपने लिए और इनके लिए चाय रख दूँगी। तो यहाँ पे मैंने रख दी है चाय। तो हम लोग का तो बहुत मन नहीं करता इस टाइम पे कुछ भी खाने पीने का, तो वही उसको देते हैं ब्रेड, तो थोड़ा कभी-कभी ले लेती हूँ मैं भी एक पीस, या ये भी ले लेते हैं, वरना थोड़ा बहुत नमकीन हो गया जैसे इसी टाइप का। बहुत कुछ नहीं, मेरा तो बहुत ज़्यादा मन नहीं करता इस टाइम का, क्योंकि मैं खाना जो है दोपहर को बहुत लेट खाती हूँ, तो शाम के टाइम बहुत ज़्यादा मन नहीं करता, और गर्मियों में अभी तो जैसे मन बहुत ज़्यादा नहीं करता है। तो फिर इसके बाद आ गई हूँ यहाँ पे चावल को साफ़ करने। तो जो कल मैंने चावल फटक के रखा था तो फिर टाइम कल नहीं मिला, तो ऐसे ही रखा ही रह गया।
तो इसी को मैं साफ़ कर ले रही हूँ और कल मैंने बहुत थोड़ा सा ही फटक के साफ़ किया था, कीड़े बहुत ज़्यादा थे इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा साफ़ भी नहीं किया। तो फिर आज मैंने छत पे खलबट्टे में इसको थोड़ा सा कूट लिया है, तो उसके बाद ना कीड़े अच्छे से जो है फटकने पे निकल गए। तो चावल जो है ना मीठा होता है जैसे, और घर के चावल है ना इकट्ठे रख दिए जाते हैं ज़्यादा ज़्यादा तो बहुत जल्दी कीड़े पड़ भी जाते हैं। जैसे मंजू आंटी आती हैं साफ़ करके रख देती हैं, उसके बाद तो फिर एक दो महीने के लिए इस तरह से बना के रख देती हैं, तो फिर मैं धीरे धीरे उनको जैसे साफ़ करती हूँ तो इसमें कीड़े पड़ जाते हैं। तो इस वजह से मुझे ना थोड़ा थोड़ा ही साफ़ करके रखना होता है। तो यहाँ पे मैं साफ़ कर ले रही हूँ और ये सब काम ना दिन में ही सही हो पाते हैं। जैसे शाम के बहुत ज़्यादा शाम जब हो जाएगा तो रोशनी ज़्यादा नहीं रहती है ना, तो फिर काम करने में दिक्कत होती है, या फिर छत पे जाके करना होता है। और अभी गर्मियों में छत पे जाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। ठंड में तो ये रहता है कि हम दोपहर में भी आराम से बैठ के ये सब काम कर लेते हैं, लेकिन गर्मियों में क्या है कि अभी जो भी काम करना है या तो सुबह हम करें या फिर शाम को करें। और ये सारे काम जो है शाम को करने के लिए मतलब अंधेरा होने लगता है तो भी नहीं हो पाएगा। तो बस मैं यहाँ पे चावल साफ़ कर ले रही हूँ और तन्मय ने यहाँ झोले में वो सब्जी ला के रख दिया है। तो सब्जी मैंने जो रात को बनानी थी और सुबह के लिए, तो एक एक दिन ही सब्जी आती है, ऐसे नहीं कि ज़्यादा सब्जी मेरे घर नहीं आती है, डेली का डेली ही सब्जी आता है। आलू प्याज ये सब चीज़ें आ जाती हैं एक हफ्ते के लिए, बाकी जो हरी सब्जी रहती है तो वो डेली का डेली ही आता है। तो यहाँ पे मैं चावल को भी साफ़ कर रही हूँ और साथ के साथ चाय भी पी रही हूँ। तो दो काम एक साथ ही हो रहे हैं। अब चाय बैठ के पीने में दस मिनट पंद्रह मिनट चला जाता, तो मैंने सोचा कि साथ के साथ चावल भी साफ़ कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पे पूरे चावल को मैंने साफ़ कर लिया है और ये अब ये ना एक डिब्बा जैसे भर के ये प्लास्टिक वाली बाल्टी है, तो ये भर गया तो एक हफ्ते दस दिन आराम से चलेगा। अभी चावल था ही नहीं, चावल ख़त्म भी हो गया है, नहीं तो रहा होता तो अभी मैं और साफ़ करके रख देती। तो आज दिमाग में था ही कि मतलब ये सब काम निपटा दूँ ताकि कुछ दिन जो है राहत रहेगा। उसके बाद देखिए मैं छत पे आ गई हूँ और यहाँ अब मुझे जो है दाल साफ़ करनी है। तो कल या परसों मैंने धूप में दाल डाली थी, तो वैसे ही रख दिया था इसे अंदर, मैंने रखा भी नहीं था, यही उठा के रख दिए थे। पौधे को पानी जब दे रहे थे तो उठा के रख दिए। तो अब इसे भी जो है फटकना है। तो ये घर का ही दाल है जैसे, तो इसमें ना थोड़े जो है छिलके रह जाते हैं और जो दाल ख़राब रहती है, जैसे इसमें क्या होता है कि जब दाल को बनाया जाता है तो उस समय इसमें तिरछी, जो दाल ख़राब होती है ना उनको तिरछी बोला जाता है। तो वो सब टूटे फूटे जब दरे जाते हैं दाल तो उसमें टूटे फूटे रहते हैं, तो उन सबको साफ़ करना होता है, वरना वो फिर दांत में लगते हैं जैसे कंकड़ टाइप के, वो गलते नहीं हैं, तो उन्हीं को साफ़ करना होता है। तो जब ख़त्म हो जाता है बनाने के लिए मैं इसी तरह से साफ़ कर लेती हूँ, फिर ख़त्म होता है तो धूप में डालती हूँ और एक बार में अच्छे से इस तरह से फटक लेती हूँ। तो फटकने से ना वो हल्के होते हैं, फटकने से ही निकल जाते हैं, और जो एक दो होते हैं तो इस तरह से देख के मैं निकाल लेती हूँ। बहुत ज़्यादा जैसे चावल की तरह थाली में लेके इसे साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ इस तरह से ही सूप से लेके फटक देती हूँ तो साफ़ हो जाता है। तो मैं यहाँ पे चा दाल जो है साफ़ कर ले रही हूँ। तो आज मुझे यही सब काम करना था, इस वजह से मुझे थोड़ा सा जल्दी ही काम में लगना हुआ। चार पौने चार बजे ही मैं मतलब रूम से बाहर निकल गई थी कि अगर अभी मैं लेट कर दूँगी तो ये सब काम नहीं हो पाएगा, फिर वही अंधेरा होने लगेगा तो सारा काम रह जाएगा। और ऊपर ना अभी छत पे जैसे आँच जैसे लग रहा था, इस वजह से मुझे दुपट्टा पूरा ओढ़ के काम करना पड़ा। तो देखिए यहाँ पे मैंने पूरा दाल साफ़ कर लिया और अब ये दाल ना पूरे महीने भर का हो गया है, महीने भर से ज़्यादा ही चलेगा। ये पाँच के जी से ज़्यादा दाल है इस स्टील वाले डब्बे में। तो एक दिन अगर हम इस तरह से काम कर लेते हैं, थोड़ी सी मेहनत कर लेते हैं ना, तो पूरे महीने भर आराम रहता है, टेंशन फ्री होके। मतलब दाल चावल ये सब चीज़ें ऐसी हैं कि अगर हम किचन में काम करते समय इन सबको करें ना तो बहुत ज़्यादा टाइम लेती हैं। और अगर एक दिन कर दें, थोड़ा सा मेहनत कर दें, थोड़ा सा जल्दबाजी करके सुबह या शाम को ये सब निपटा लें, तो फिर महीने भर आराम से ये चलता है। तो टेंशन फ्री होके बस हमको खाना बनाना रहता है।
हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो काम मैं निपटा ली हूँ और थकान भी हो गई। ये सब काम करने में ना थोड़ी सी थकान हो भी जाती है, लेकिन कोई नहीं, एक दिन काम थोड़ा सा मेहनत हम कर लेते हैं तो उसके बाद जो है पंद्रह दिन, बीस दिन, महीने भर। दाल का जो काम मैंने किया है ये तो महीने भर से ज़्यादा हो जाता है। मतलब एक बार अगर दाल बना के रख देती हूँ तो महीने भर से ज़्यादा चलता है। चावल वगैरह दस दिन पंद्रह दिन इस तरह से। गर्मी बहुत ज़्यादा है एकदम, मतलब छत पे आई हूँ लेकिन हवा बिल्कुल भी नहीं। आप देखिए इस तरह से कोई भी कुछ भी नहीं हिल रहा है, एक पत्ता भी नहीं हिल रहा है। तो अब मानसून का इंतज़ार दस पंद्रह दिन चलेगा, उसके बाद ही बारिश होगी। तो चल रही हूँ नीचे, थोड़ा सा ही घर में बैठे बैठे भी ना वो सब काम किया, उसके बाद अंदर रूम में भी बैठे बैठे एकदम हालत ख़राब हो जा रही है।
तो अब चलूँगी नीचे, दिया बत्ती करूँगी, उसके बाद जो है फिर खाना पीना में लगूँगी। थोड़ा सा टहल ले रही हूँ, थोड़ी सी एनर्जी आ जाए, थकान भी होगी और एनर्जी भी आएगी। पौधों की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई है, दिखाती हूँ आपको। ये देखिए सारे पत्ते बिल्कुल ना एकदम जल गए हैं धूप से। ऊपर जो है ना पानी की व्यवस्था नहीं है, पानी थोड़ा सा मतलब स्किप हो जाता है डेली, तो ये डालते हैं, लेकिन अब इनको है ना इस गर्मी में जो है दोनों टाइम शावरिंग करने की ज़रूरत पड़ती है। ये देखिए कितनी सारी कलियां बनी हुई हैं, लेकिन बस वही है, सुबह छः साढ़े छः बजे धूप हो जाती है, मैं काम से फ्री ही नहीं हो पाती हूँ, मतलब फ्री होने में तो दोपहर ही हो जाता है, तो इन लोग का ख्याल भी नहीं रखा जा रहा है। इधर के ये देखिए मोगरा का पौधा, ये सही है। कुछ पौधे हैं ना जो गर्मियों में सही रहते हैं, और ये तो इंडोर प्लांट है, इस वजह से ये ज़्यादा जल गया है। तो ना ऊपर जैसे ग्रीन नेट अगर लगाते तब जाके थोड़ा सा ये सही रहता, लेकिन वही है फिर नीचे लगाओ ऊपर लगाओ बहुत ज़्यादा। पहले ये रूम नहीं था तो फिर ठीक था, लेकिन जब से रूम बना है तब से इनकी दिक्कत हो रही है पौधों की। अब बरसात होगा तो फिर ये ठीक होंगे। तो चलिए चलती हूँ नीचे, तो फिर आपसे मिलती हूँ।
नीचे आने के बाद मैं थोड़ी देर रूम में बैठी थी, ऐसे ही इधर उधर मतलब कुछ छोटे मोटे काम जो होते हैं वो सब किया, किचन में देखा, सामान इधर उधर बिखरे पड़े थे उन सबको समेट दिया है और उसके बाद आ गई हूँ शाम की दिया बत्ती करने। तो इसको करने के बाद तो फिर चलूँगी मैं खाना बनाने।
तो दिया बत्ती करने के बाद मैंने सब्जी कट किया और जो सब्जी आया था उन सबको रख भी दिया है और यहाँ पे मैंने सब्जी डाल दी है। तो सब्जी मैं बना रही हूँ आज अल, वो परवल और आलू की सब्जी, सूखी सब्जी है। तो आजकल ना आम रात को मतलब सुबह शाम दोनों टाइम ही सबको आम चाहिए खाने के साथ। तो शाम के टाइम थोड़ा सा ये रहता है ना कि हम सिंपल सी चीज़ भी बना देते हैं, तो आम रहता है तो सही रहता है। तो वही परवल आलू की सब्जी बनेगी और रोटी आम रहेगा। तो यहाँ पे अब मैं आटा लगा रही हूँ, तो आटा गूँथ के रख दूँगी और फिर जब सब लोग खाने बैठेंगे तो तुरंत गरम-गरम रोटी ही बनाऊँगी। तो मेरे घर में ना सबको रोटी तुरंत के तुरंत गरम-गरम ही चाहिए होता है और अभी गर्मी में रोटी बनाना ही सबसे बड़ा जो है वो लगता है, ये होता है कि जल्दी से बना के हट जाओ। तो बस वीडियो का एंड मैं यहीं पे कर रही हूँ। आज का ये ब्लॉग, छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।